इसलिए आंख बंद करके ईजिली हम इस सारे पानी को पी सकते हैं। आइए अब इसको शुरू करते हैं। ये लगभग मैंने सारा पानी पी लिया है। अब हम इसको साइड में रख देंगे। अभी आपने देखा है कि उकड़ू बैठा हुआ हूँ, मैंने दोनों वॉल अपने बंद किए हुए हैं अपने हाथों के, और एक से दो मिनट वेट करेंगे। दोस्तों, तो आज हम आपको बताएंगे कि kunjal kriya कैसे करी जाती है, क्यों करी जाती है और इसके फ़ायदे क्या हैं और इसमें किस किस चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है। ये सबसे पहले जानते हैं kunjal kriya करी क्यों जाती है। आजकल की डेली लाइफ में क्या हुआ गया है कि जंक फूड, फास्ट फूड बहुत खाते हैं हम, तो खाते तो हैं लेकिन वो पचता नहीं है, वो कोलेस्ट्रॉल में कन्वर्ट हो जाता है, एसिडिटी की समस्या हो जाती है, कब्ज हो जाती है, या फिर बहुत बार क्या होता है कफ बढ़ जाता है और कफ बढ़ने से नज़ला हो जाता है, जुकाम बन जाता है, सिर में दर्द रहता है, आधा सीसी हो या माइग्रेन हो, इसके साथ साथ और बहुत तरह की दिक्कतें बनती हैं। तो इन सभी समस्याओं को ठीक करने का एक बहुत अच्छा हमारे पास उपाय है जो है हमारे पास कुंजल। हाँ जी, कुंजल में क्या क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ती है तो आइए वो भी दिखा देता हूँ मैं। इसमें हमने गर्म पानी रख रखा है, ये गर्म पानी काम आता है कुंजल में, तो गर्म पानी रख लें, साथ में ये ठंडा पानी है इसके अंदर, और ये नमक। नमक हमें यूज़ करना है सेंधा नमक, और पानी कम से कम हमें दो लीटर के आसपास लेना चाहिए कि पानी तब तक पिएं जब तक कि ये लगे कि अब हम इससे ज़्यादा एक बूंद पानी भी नहीं पी सकते और बाहर आने की प्रक्रिया खुद पानी शुरू ना कर दे, तब तक हमें इसमें पानी पीना है। और कुछ चीज़ें मैं इसमें क्लियर कर देता हूँ कि इसमें हमेशा पानी उकड़ू होके बैठ के पीना चाहिए। उकड़ू होके बैठते हैं तो क्या होता है कि जो हमारे वॉल होते हैं आंतों के वो बंद हो जाते हैं, जिससे कि जो नमक का पानी होता है वो आंतों के अंदर नहीं जाता है, और जब वो आंतों के अंदर अगर चला जाता है तो फिर वो हमें फ्रेश होके ही निकालना पड़ता है। आंतों तक हमारी जो ये क्रिया है नहीं पहुंचती है, वो सिर्फ हमारी अपर चेस्ट जो होती है, आमाशय जो होता है, जिसको आमाशय बोलते हैं, वहाँ तक हम इसको कर सकते हैं। इसमें हमें एक चीज़ का ध्यान और रखना है कि हम कोशिश करेंगे पानी को घूंट घूंट करके ना पी के हमें एक सांस में पानी पीने की प्रक्रिया करनी है और एक बार में पानी पीना है। बहुत से लोग इसमें गलती क्या करते हैं कि वो गिलास का प्रयोग करते हैं, पानी पीते हैं, फिर दोबारा गिलास भरते हैं, फिर पानी पीते हैं, फिर दोबारा गिलास भरते हैं। या फिर लोग ये भी करते हैं कि गिलास लिया, उसमें ठंडा पानी डाला, फिर गुनगुना पानी डाला, फिर नमक डाला, उसको मिक्स किया और फिर पिया, फिर दोबारा से यही क्रिया। इससे क्या होता है कि पानी जो हम पीते हैं लगातार, तो वो लगातार निकलता है। यदि हम रुक रुक के पानी पियेंगे तो रुक रुक के निकलेगा और वो कठिनाई पैदा करता है बाहर आने में। तो इस चीज़ का जरूर ध्यान दें कि यदि हम रुक रुक के पानी पियेंगे तो रुक रुक के पानी निकलेगा और बीच में जो गैप बनता है उसमें हवा आ जाती है बॉडी के अंदर और वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है और वो उतना अच्छा नहीं हो पाता है जितना हमें करना होता है। इसलिए दो लीटर पानी एक बड़े जग में भर ले और उसमें एक ही बार में गुनगुना कर ले, ये नहीं कि बार बार उसमें पानी हम मिला रहे हैं या फिर नमक मिला रहे हैं, वो हमें क्रिया बीच बीच में नहीं करनी है। और दूसरी चीज़ हम ध्यान दें कि हम अगर इसको खाली पेट करते हैं तो ये क्रिया उतना ही ज़्यादा हमें स्वास्थ्य प्रदान करती है। इस क्रिया को करने के बाद हमें कम से कम आधा घंटा खाली पेट रहना जरूरी है और उसके बाद भी यदि हम तीन चार घंटे तक अगर कुछ खाएं तो हल्की चीज़ों का हम सेवन करेंगे, इस चीज़ का भी हमें ध्यान देना है। kunjal kriya योग के अष्टांग योग में से निकली है, जिसके अंदर एक पार्ट है षटकर्म। षटकर्म का एक भाग है kunjal kriya. ये सबसे बेस पार्ट है जो कि हमें आंतरिक शुद्धि करने के लिए बताया गया है योग के अंदर, अष्टांग योग के अंदर। और इसके साथ साथ हम आपको और चीज़ें भी बताएंगे कि हमें आगे आगे कैसे करना है। आइए शुरू करते हैं इस क्रिया को कि पानी ठंडा हो जाए उससे पहले। सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया था कि गुनगुना पानी होना चाहिए, इसके अंदर हम पानी मिला लेंगे। ये ठंडा पानी था जो हमने पहले ही साइड में रख रखा था, और उतना मिलाएंगे जितना कि हम सहन कर सकें। जैसे कि ये अभी और गर्म है। और नमक, नमक इसमें जो लेना है, सबसे पहले ध्यान देंगे कि वो लोग इसको ना करें जिनको हृदय की कोई समस्या हो, जिनको पेट में सूजन हो या फिर घाव हो, अल्सर जिसको बोलते हैं वो हो, या फिर बीपी की समस्या हो, वो लोग इस क्रिया से बचेंगे, चाहे हाई हो चाहे लो हो। चीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे। इसमें मिलाने के बाद इसको अच्छे से नमक को मिला लेंगे। ये पानी मैंने ऊपर तक इसलिए भरा है क्योंकि मैं पूरा पानी पी जाता हूँ और मुझे पता है शुरू शुरू में क्या करें, आप एक से डेढ़ लीटर पानी से शुरुआत करके आगे इसमें बढ़ सकते हैं। तो ये हमने पानी ले लिया है। और एक सावधानी के लिए एक टॉवल ज़रूर रखें क्योंकि बहुत बार मुंह पहुंचना पड़ता है, और एक्स्ट्रा पानी ज़रूर रखें जिससे कि हाथ मुंह धो सकें। बहुत बार क्या होता है, जब हम लार निकलती है तो हमें अपने आप से घिन थोड़ी महसूस होती है कि उंगली हमारी गंदी हो गई है, पूरा पानी आ गया है, नाक बहुत बार बहनी शुरू हो जाती है। उन क्रियाओं को साफ़ करने के लिए एक साइड में वैसा पानी भी रखें जिससे कि आप मुंह पहुंच सकें, नाक को साफ़ कर सकें, हाथ धो सकें, जिससे कि आपको घृणा थोड़ी ना हो। आइए शुरू करते हैं। इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसका थोड़ा सा पानी हम निकाल लेते हैं। मैंने आपको बताया था कि उकड़ू बैठना है, है ना। तो उकड़ू बैठने के लिए ज़मीन पे ही कोशिश करें और घुटनों को छाती के जितने करीब लाएंगे उतना अच्छा है ये। और हाथों जो कोहनियाँ हैं इनको हम रखेंगे घुटनों के ऊपर। ये इस प्रकार से घुटनों के ऊपर रखने के बाद ये बिल्कुल क्रिया होगी, गर्दन सीधी होगी, नजरें सामने। अब कोशिश करनी है जितना ज़्यादा हम एक सांस में, दो सांस में या तीन सांस में इस पानी को कंप्लीट पीते हैं तो हमारे लिए उतना ही अच्छा है। और आंख बंद करके, क्योंकि कई बार क्या होता है हम आंख खोल के पानी पीते हैं तो हमारा मस्तिष्क ये दिखाता है कि दो लीटर पानी हम पे पिया नहीं जाएगा, इसलिए आंख बंद करके ईजिली हम इस सारे पानी को पी सकते हैं। आइए अब इसको शुरू करते हैं। एक सांस में मैंने लगभग एक से डेढ़ लीटर पानी पी लिया है और इसमें जो गैस बनी होगी बॉडी के अंदर वो ऑटोमेटिक बाहर निकलती है। इससे क्या होगा, गैप बनेगा बॉडी के अंदर और जो गैस बनती है उसको बाहर निकालने के बाद फिर से हम एक सांस में इस पानी को पूरा पियेंगे।
ये लगभग मैंने सारा पानी पी लिया है। अब हम इसको साइड में रख देंगे। अभी आपने देखा है कि उकड़ू बैठा हुआ हूँ, मैंने दोनों बॉल अपने बंद किए हुए हैं अपने हाथों के, और एक से दो मिनट वेट करेंगे। इससे क्या होगा कि जो हमने नमक वाला नमकीन पानी पिया है वो इस समय क्या करेगा, बॉडी के अंदर जितना भी कोलेस्ट्रॉल जमा हुआ पड़ा है या फिर हमारे बॉडी के अंदर छोटे छोटे पार्ट्स में भोजन चिपका होता है, आंतों में, पेट में, कहीं पे भी, उसको छुड़ाने का काम करेगा। इस समय शुद्धि चल रही है बॉडी के अंदर नमक के पानी की, वो उस कोलेस्ट्रॉल को गला के पानी में मिलाने का काम करेगी, कफ को पिघला के पानी में मिलाने का काम करेगी, क्योंकि हमने गर्म पानी भी पिया है और नमक डाल के भी पिया है। और इसके साथ साथ इतने थोड़ी देर में जैसे कि जो पाचन क्रिया है वो काम करेगी और तो पानी जो है अच्छे से अग्नाशय के अंदर पहुंच जाएगा, फूड पाइप को साफ कर देगा, जो पेट का जो गैप होता है उसको साफ कर देगा, और जो एसिडिटी अगर अंदर बॉडी के अंदर होगी या फिर पुराना खाना होगा वो भी गल के पानी के अंदर घुल जाएगा। तो एक से दो मिनट हम वेट करेंगे। दूसरे नंबर पे क्या आता है, दूसरे नंबर पे ये आता है कि हम खड़े होंगे और खड़े होने की पोजीशन इस हिसाब से रहेगी कि जो पानी का जो स्तर है वो मुंह के मुकाबले ऊंचा होगा। जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, अब हम इसको पानी को नाली में बाहर बहाने की कोशिश करेंगे तो किसी भी चीज़ को पकड़, अब मेरा मुंह तो ऊपर है और जो मेरा पानी जो मैंने पिया है, पेट का जो स्तर है वो अपोजिट है, नीचे है, तो मैं मुझे इसमें डबल हमें प्रेशर लगाना पड़ेगा पानी को बाहर निकालने के लिए। वहीं यदि मैं इस पोजीशन में झुक के करता हूँ तो पानी ईजिली बाहर निकलेगा और जो गंदगी है वो जल्दी बाहर आ जाएगी और मुझे इतना लोड भी नहीं लगाना पड़ेगा। आइए शुरू करते हैं। इसमें पानी निकालने के लिए अगर खुद से पानी निकलना शुरू हो जाए तो अच्छा है, क्योंकि हमें क्रिया की करते हुए बहुत समय हो गया है तो हमारा पानी खुद नहीं निकलता है। इसके लिए हमें उंगली का प्रयोग करना पड़ता है। यदि आपका पानी भी मुंह से बाहर नहीं निकलता है खुद, तो दो उंगली लेंगे और ध्यान देंगे कि पहले तो नखून कटे होने ज़रूरी हैं। उससे क्या होगा कि नखून गले में लगेंगे नहीं और खराश पैदा नहीं होगी या फिर घाव बनने के चांस नहीं होंगे। अभी हमने क्लियर कर लिया है। ये जिनको बीपी की दिक्कत होती है वो लोग इस क्रिया को बिना किसी के परामर्श के ना करें, क्योंकि सांस फूलने का और बॉडी के ऊपर प्रेशर पड़ने का इसमें खतरा रहता है। अब दूसरी चीज़ क्या है इसके अंदर, आपने देखा होगा एक तो सांस इसमें फूला यानी कि हार्ट बीट बढ़ गई थी, तो बीपी वाले लोग इसको ना करेंगे। दूसरी चीज़ प्रेशर पड़ा, और हमें पता कैसे चलेगा कि सारा पानी बाहर आ चुका है, तो आपका जो एनएस पॉइंट होता है यानी कि मूलाधार चक्र, जब तक वो पूरा खिंचाव ना मारे यानी कि पूरा प्रेशर बाहर की तरफ ना लगे, और जैसे ही प्रेशर लगेगा और आपका एक एक बूंद पानी अगर बाहर आ जाता है तो इसका मतलब आपकी क्रिया सक्सेसफुल हो गई है। तब तक हम इस क्रिया को दोहराते रहेंगे। मेरा तो जल्दी पानी खत्म हो गया पेट का, क्योंकि हैबिट की वजह से सारा पानी जल्दी निकल गया, इस चीज को ध्यान रहे। और दूसरी चीज, यदि आपके गले में कोई खराश रहती है, कफ रहता है, चेस्ट से आवाज आती है कफ जमने की, बलगम जमा रहता है, तो उस क्रिया में हम इसको इजीली कर सकते हैं। दूसरा, ये हमें फायदा किस किस चीज में करेगा, जैसे मैं बताया पाचन क्रिया हमारी मजबूत होगी यदि हमारी खराब रहती है, कब्ज रहती है या फिर और कोई समस्या रहती है, सांस की समस्या में काफ़ी इफेक्टिव है। इसके साथ साथ ये है जो हमारे कफ बढ़ जाता है, कफ को ख़त्म करने में भी मदद करेगा। नज़ला जो हो जाता है, माइग्रेन हो जाता है, आधा सीसी का दर्द बोलते हैं जिसको, साइनस की प्रॉब्लम होती है उसमें भी ये काफ़ी असरदार होती है। और आंखों की अगर चमक कम हो जाती है तो आंखों की चमक को बढ़ाने में भी ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद क्रिया बताई गई है। इसका नाम है kunjal kriya. तो आपको जब भी ये लगे कि आपके पेट में कोई समस्या है या फिर फास्ट फूड आपने ज़्यादा खा लिया है, एसिडिटी बन रही है, गैस्ट्रिक की समस्या बन गई है, कब्ज रहती है, खाना पचता नहीं है, तो उन क्रियाओं में आप कर सकते हैं। ये जठराग्नि को तेज करने का काम करती है। और ध्यान दें कि इस क्रिया को हफ्ते में एक से दो बार ही करें, ज़्यादा करने पे ये पतलापन ला सकते हैं, आपकी बॉडी से फैट को कम कर सकता है। यदि आप पतले हैं तो इस क्रिया को हफ्ते में एक से दो बार ही करें। और यदि आपको मोटापा कम करना है तो इस क्रिया को आप हर दूसरे दिन या तीसरे दिन कर सकते हैं। और जब ज़्यादा आपको कमजोरी महसूस होती हो तो फिर इस क्रिया को हम छोड़ देंगे। नमस्कार।